सभी साथियों को नमस्कार। आज सभी साथियों को फेसबुक लाइव में मैं अपने फेसबुक आईडी से लाइव आया हूँ, तो सभी साथियों का धन्यवाद। सभी साथियों से अपील है कि आप सभी साथी ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो में जुड़ें और इस वीडियो में आज जो हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे विषयों पर चर्चा करने वाले हैं, तो सभी साथी जितने भी मेरे फेसबुक फ्रेंड्स हैं उनसे यही अपील होगी कि आप इस फेसबुक लाइव में ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें और ज़्यादा समय तक बने रहें। और कोई साथी अगर हमारे इस लाइव में जुड़ना चाहता है तो उसका भी हम हार्दिक स्वागत करते हैं। और आज का जो लाइव है, बहुत सारे विषय पे टॉपिक रहेंगे, बहुत सारे टॉपिक भी हैं और साथ में जो हमारा लाइव रहेगा वो कुछ समय के लिए रहेगा। और इसमें सबसे पहले मैं सभी साथियों से यही कोशिश करूँगा कि आप इस लाइव में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं जुड़ें, ताकि हम जो हैं उस विषय पे चर्चा जो है, जो हमारा जो महत्वपूर्ण विषय है उस पे हम चर्चा कर सकें। जो आज का हमारा विषय है उस पे हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं यही अपील करूँगा कि सभी साथी जो है इस लाइव में ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़े, ताकि उन तक जो है हमारी आवाज़ और उन तक हमारी जो बात जो है पहुँच सके। और आप सभी जानते हैं कि हम हर टाइम कुछ ना कुछ विषय पे बात करने के लिए आपसे रूबरू होते हैं। और आप जितने भी फेसबुक व्यूअर्स हैं, फिर हमारे जितने फेसबुक फ्रेंड्स हैं या जो हमारे फेसबुक पे भाई हैं, उन सभी की दया दृष्टि से, उन सभी के प्यार से हमें बहुत सारी प्रेरणा मिलती है कि हम कुछ न कुछ नया करने का प्रयास करते हैं। और आज जिस प्रकार से हम लाइव आए हैं तो वो आप कुछ लोग तो समझ चुके हैं कि किस प्रकार के विषय पे हम आज लाइव आए हैं, तो वो तो आप सभी को पता होगा। अगर पता नहीं है तो मैं अभी आपसे बात ज़रूर करने का प्रयास करूँगा कि आज का जो लाइव है वो लाइव है हमारे कुछ हमने किसी कुछ विषयों पे हमने काम करने का प्रयास किया था और उन पे हमारी पूरी टीम काम करने का प्रयास कर रही है, तो वो कभी कर रही है और उस पर भी मैं चर्चा करूँगा। इससे पहले मैं जितने भी जो फेसबुक में हमारे जो साथी जो जुड़े हैं उनसे यही अपील करूँगा कि आप जो है कुछ न कुछ अपना इफ़ेक्ट्स दें, ताकि हम जो है आप हमें लगे कि आप इस फेसबुक पे बने रहें। और आज का जो टॉपिक है वो यही टॉपिक है कि आज जो तेजस एक पहल फाउंडेशन और प्लस हमारे जो युवा कार्यकर्ता और जो हमारे सामाजिक कार्यकर्ता बहुत सारे विभिन्न क्षेत्र में काम कर रहे हैं, उसी के साथ साथ हमने एक एक साल, एक हमारा कम से कम लगभग दो साल एक डेढ़ साल से हम काम इस पर दो सालों से काम कर रहे हैं। लेकिन आज हमने एक साल पहले ही एक पंचायत के अंदर बिजारनी लोअर पंचायत ए, बिजारनी लोअर ए पंचायत पे मैं आज बात फिर से करने वाला हूँ और उन उन लोगों से भी बात करने का प्रयास करूँगा जो लोग जो है सच और झूठ को जो है सच को झूठ और झूठ को सच में साबित करने का प्रयास करने में लगे हुए हैं, उनसे भी बात करने का मैं, उनसे भी मैं इस लाइव के माध्यम से अपनी जो बात रखूँगा। और जो जो लोग, जो पंचायत के अंदर या इस पंचायत बिजारनी लोअर ए या बाकी पंचायतों में जो लोग साथी जो हैं वो हैं या उनको कोई दिक्कत है या उनको लगता है कि हम किस प्रकार से काम करते हैं, तो हम उन, उनका भी सहयोग करने के लिए साथ देंगे। लेकिन फ़िलहाल हम बात करेंगे कि किस तरह से, देखिए आज जितने युवा हैं, युवा पीढ़ी है, तो मैं उनसे यही प्रार्थना करूंगा कि आप युवा पीढ़ी को जागरूक होने की आवश्यकता है। आप युवा पीढ़ी को, जैसे जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, उनको जागरूक होने की ज़रूरत है। आपके फ़ोन में सब कुछ है, आप सब कुछ अपने एरिया की डेवलपमेंट करा सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन इसमें यूथ जो है अभी फुल्ली जो है इंटरेस्ट नहीं दे रहा है। वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो कहीं और चीज़ों में लिप्त है, उसको वो चीज़ें नहीं बताई जाती है जिससे हमारी सोसाइटी के लोगों का बेनिफिट्स हो, हमारे सोसाइटी के डेवलपमेंट हो सके, हमारे डेवलपमेंट्स काम हो सके, और उनको सही तरीके से गाइड नहीं किया जाता है, क्योंकि जो आ, हमारे लोग जो हैं बड़े बड़े सिस्टम में बैठे हुए हैं, उनको यही लगता है कि हमारे जो नीचे स्तर पे जो लोग हैं, जो युवा है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से दूर रखा जाए, ताकि वो जो है वो अच्छी जो चीज़ें हैं वो समाज के लिए ना कर सके। तो आज जो मैं ये बात करूँगा कि 2016, 2007, जो हमारा 2000 ये 20 की बात है कि 2020 के अंदर 14 एफ सिंह और बाकी चीज़ों में भी बहुत सारी धांधलियाँ हुई थी और हुई, ग्राउंड पे भी सबने देखा, ऑन रिकॉर्ड और ऑन ग्राउंड पे जो भी देखी, सिचुएशन देखी। लेकिन जब इसके ऊपर हमने एक शिकंजा कसा, जब हाँ, जब हमारे जो युवा थे, बिजारनी के युवा थे, उन्होंने जब इस पर शिकंजा कसा, जब वो शिकंजा कसने के लिए सारे युवा एक साइड होके, सो उन्होंने बिना किसी भेदभाव के जब उन्होंने गवर्नमेंट के जो जो गवर्नमेंट एजेंसीज है, आरडीडी डिपार्टमेंट या बाकी जो एजेंसीज इस पे काम करती हैं, उन पे जब काम करने का प्रयास किया, जब उस पर एक्शन करने का प्रयास किया कि गलत कामों को कैसे सही किया जा सकता है, तब जो हमें देखने को मिला कि यहाँ पे कुछ लोग हैं जो इस काम को सही, गलत को सही करने में लगे हुए हैं। मैं उनसे भी अपील करता हूँ, अभी बहुत कम लहजे से मैं उनसे भी अपील करता हूँ कि ये कहाँ कार्य जो है ये ना करें। जो कायरता का कार्य जो ये लोग कर रहे हैं कि सच को झूठ और झूठ को सच करने में लगे हुए हैं, उनको ये नहीं दिखता है, उनको लोगों का हित नहीं दिखता है, उनको लोगों का आ, उन गरीब लोगों की आवाज़ नहीं दिखती है कि जो गरीब लोगों के जो काम होने थे, जो इस पैसे से होने थे, जो दो सालों के अंदर इस आरडीडी डिपार्टमेंट ने, ये कोई बिजारनी पार्टिकुलर एरिया की बात नहीं कर रहे हैं हम, ये पार्टिकुलर एरिया की बात कर रहे हैं, लेकिन मैं इसके साथ साथ ये और भी एरिया से बात करने का प्रयास करूँगा कि जहाँ पे भी ये गफले और घोटाले चल रहे हैं, क्यों नहीं लोग एक होके इस पे आवाज़ उठा रहे हैं। इसका रीज़न मैं बताऊँगा। कुछ लोगों ने हम पे एलिगेशन लगाया कि Akash Parihar और उनके जो कुछ साथी हैं वो कुछ corruption में वो जो है डिमांड्स करते हैं, पैसे की डिमांड कर रहे हैं कि हमें इतना पैसा दिया जाए। आपको मैं ये बता दूं और इससे आज मैं बिल्कुल क्लियर कट करना चाहता हूं और इस फेसबुक लाइव के माध्यम से मैं उन सारे जो लोग इसमें लिप्त हैं और वो जो चाहते हैं कि आकाश को हम एक किसी न किसी तरीके से हम फंसाएं और उसको इनको लगता है कि आकाश को हम एक कठपुतली बना के इस्तेमाल करें और उसको एक लालसा दे के उसको हम इस तरीके से हम उसको साइड करें ताकि Akash Parihar जो है इनकी तरह जो इन इन, इन दोगले लोगों ने जो इस सियासत जो है, जो सियासत जमात है, जो ये समाज सियासत करती है उन लोगों पे, तो उनसे मैं यही करूँगा, उनसे मैं यही कहूँगा कि हम हमें सियासत करनी नहीं आती है, हमें अभी सियासत करनी नहीं आ रही है, हम ना ही सियासत करेंगे, हम समाज के हित के लिए, अपने एरिया के हित के लिए, अपने एरिया की डेवलपमेंट्स के लिए काम करने के लिए हम प्रयासरत हैं और हमेशा प्रयास करेंगे। और इसके साथ साथ जो लोग ये चाह जो लोग ये चाह रहे हैं कि Akash Parihar को किसी तरह से ख़रीदा जाए और उसको उसको जो है सच से सच के रास्ते से हटा दिया जाए, उसके उनको कुछ लोगों को ये लग रहा है कि आकाश एक एक ऐसा ऐसा काम कर रहा है जिससे आकाश का जो है नाम बन रहा है, इससे कोई नाम की ज़रूरत नहीं है आकाश को। आकाश आम लोगों के लिए काम कर रहा है, आकाश उन गरीब लोगों के लिए काम कर रहा है जो आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, जो अपने घरों में बैठे हैं बेचारे, जो गरीब हैं, जो लाचार हैं, जिनको ज़रूरत है, जिनको ज़रूरत है प्रधानमंत्री आवास योजना की, जिनको ज़रूरत है जिनको ज़रूरत है घर की, जिनको ज़रूरत है बाथरूम की, जिनको ज़रूरत है उनके बच्चों के एजुकेशन के रिलेटेड, तो आकाश उन लोगों के लिए लड़ रहा है। आकाश किसी पर्सनल किसी पर्सनल इंटरेस्ट के लिए नहीं लड़ रहा है, ना ही कोई पॉलिटिक्स के लिए लड़ रहा है। ये हम समाज का काम कर रहे हैं। और बहुत लोगों के सवाल ये आते हैं कि Akash Parihar क्यों एक ही पंचायत के अंदर, बिजारनी पंचायत के अंदर ही काम कर रहा है और बहुत सारे एलिगेशन जो है आकाश के ऊपर लग रहे हैं। तो इसका सादा सादा अर्थ ये है, मैं बता दूं कि आकाश एक घर है, आकाश का एक घर है बिजारनी पंचायत लोअर है जहाँ में वो रह रहा है। और अगर बात होगी दूसरी पंचायत की, वहाँ भी शिकंजा अपनाया जाएगा जहाँ पे गलत होगा। लेकिन मेरा कोई विचार ऐसा नहीं है कि मैं कोई गलत ब्लैकमेलिंग और मेरा कोई पैसे कमाने का धंधा नहीं, इसलिए मैं अपने काम का के साथ साथ मैं अपनी एक पंचायत के अंदर जब हमने गफले और घोटाले देखे, इतने लाखों में देखे, तब हमें जो है इस पे पंचायत पे काम करने का फैसला लिया। और अभी हम जब तक इस काम को, जब तक यहाँ पे अंजाम लास्ट तक, एंड तक इसका रिजल्ट नहीं आता है, चाहे इसमें कोई भी कोई भी हो जो अधिकारी इस इसमें इस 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 केस में जो इस इंक्वायरी को एक साल से रोकने में प्रयास कर रहे हैं, जो एसीडी से लेकर बीडीओ से लेकर डीसी डीसी डोडा जो विकास शर्मा जी थे, इन्होंने रिसेंटली कुछ दिनों में इन्होंने कहा था कि ये कमेटी जो एसीबी ने बनाई है, उस उस पर काम किया जाना चाहिए और पंद्रह दिनों में रिपोर्ट देनी चाहिए, लेकिन आज तक वो पंद्रह दिन हमें नहीं मिले। और जब इंक्वायरी टीम विजिटिंग आई आई विजिट विजिट किया, जिसमें कि डीसी साहब ने दोनों ही ए, एक जेई और सेक्रेटरी को एट ए टाइम एक ही जगह मतलब भागवा जब विज़िट कर रहे थे तो उन्होंने वहाँ पे उनको सस्पेंड किया। सस्पेंड करने के बाद मैं डीसी साहब से भी ये अपील करता हूँ कि क्या पंद्रह दिन वो अभी नहीं आए? क्या बाकी इंक्वायरी क्या एंटी corruption ब्यूरो को ही इंक्वायरी करने का ठेका दिया गया? क्या बाकी एजेंसी जो इनकी डीसी ऑफ़िस एजेंसी है, क्या कोई एजेंसी और नहीं कर सकती थी? और एक सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह इन पे उठ रहा है कि क्या इंक्वायरी अभी तक उनका जो हमने जो ग्राउंड पे उन्होंने देखा और ग्राउंड पे जो देखा उन्होंने तो वो उसके देखने के बाद भी कोई अभी तक रिज़ल्ट नहीं आया। और आज उस काम के इंक्वायरी होने के बाद भी हमने परसों के भी लाइव में दिखाया कि वहाँ पे फिर से दोबारा से काम हो रहे हैं और बोर्ड बन रहे हैं। 2020 में बिल निकलता है और 2021 आज सितंबर में जो है बोर्ड लगता है। तो ये एक डिपार्टमेंट के ऊपर एक एक डिपार्टमेंट जो आरडीडी डिपार्टमेंट है, इसके ऊपर नकेल कसने की ज़रूरत है। और मैं इस वीडियो के माध्यम से एलजी महोदय जो हमारे मनोज सिन्हा जी ये बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के ऊपर, जो विभिन्न स्कीमों को लॉन्च कर रहे हैं, मैं, हमें उनसे बहुत सारी अपेक्षा और हमारे, हमारी जो अभी जो हमारी जो बातचीत जो है एलजी महोदय तक हम कोशिश कर रहे हैं कि हम उन तक ये बात रखें, उन तक रखने का प्रयास हमने किया है बहुत सारे बहुत सारे तरीकों से। लेकिन जो पंचायती राज के अंदर, जो खासकर डोडा के अंदर में बहुत सारे विषयों जो बिजारनी का एक विषय है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी पंचायतों में गफले और घोटाले होते हैं। लेकिन बहुत सारी पंचायतों में ये हो रहा है कि वहाँ पे उन लोग, जो लोग आवाज़ उठाते हैं, उनको काम दिया जाता है और काम के बिहाफ पे उनको रोक दिया जाता है और उनके कंप्रोमाइज़ किया जाता है। आज इस वीडियो के माध्यम से ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि किसी को अप्रोच आकाश को लगाने की ज़रूरत नहीं है और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मैं सभी से, सभी जितने भी जो एजेंट्स बीच में आ रहे हैं, जो लोग बीच में आ रहे हैं, जो इन्वॉल्वमेंट कर रहे हैं और वो जो चाहते हैं कि इस इस मसले को बंद किया जाए, इस मसले को दफन किया जाए, तो मैं कतई नहीं करने दूंगा। चाहे मेरी इसमें जान जाए, चाहे मुझे इसमें अपना अहित जो है, जो भी मुझे हो जाए, मेरा कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं कोई पर्सनल इंटरेस्ट से काम नहीं कर रहा हूँ। और मैं खास कर ये बोल रहा हूँ कि कोई मेरे पर्सनल किसी से किसी से गिला और शिकवा नहीं है। मैं डिपार्टमेंट के साथ मेरी लड़ाई है। जो माफिया लोग हैं, जो बिना किसी बिना किसी देख रेख के, और वो वीडियो, जो वीडियो ये कह रहा है कि वहाँ पे सब सही था, और इस वीडियो को मैं डीसी साहब से ये अपील करूँगा सबसे पहले इस वीडियो को सस्पेंड किया जाए और इस एसीडी डोडा को, एसीडी डोडा के अंदर जो इससे पहले रिसेंटली एसीडी थे और जो आज के एसीडी हैं, और एसीडी ने एक बयान तक आज तक नहीं दिया कि बिजारनी पंचायत के अंदर क्या हो रहा है। इसका मतलब ये अनदेखी कर रहे हैं जो लोग इसमें लिप्त हैं, उन उन लोगों को एलजी से बार बार हम ये अपील कर रहे हैं कि आप उन लोगों को, और डिविजनल कमिश्नर से भी हमारी ये दरख्वास्त होगी आने वाले टाइम में कि आप जो है इन जो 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 ये एंटी corruption जो जो सिस्टम में जो लोग जो है सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, इनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। और आज दो हज़ार इक्कीस इक्कीसवीं, इक्कीस और इक्कीसवीं शताब्दी में हमारे भारत के अंदर इतना अवस्थित कानून जो मतलब मैं कहूँगा कि एक डेमोक्रेसी के अंदर भी इतना मतलब आम आदमी का एक हक, हकूक जो है लिया जाता है और फिर भी जो है एडमिनिस्ट्रेशन चुप रहती है। एडमिनिस्ट्रेशन का कोई रोल इसमें नहीं है और इसका मतलब सीधा सीधा अर्थ है कि वो आम लोगों के जो भी स्कीम्स आती है उनका बेनिफिट्स जो है हमेशा जो है, हमेशा जो ये लोग जो है, जो जो माफिया लोग हैं, जो चोर लोग हैं, जो घोटालेबाज लोग हैं, वो अपने तक सीमित रखते हैं और उन्होंने अपने, अपनी कोठियाँ और कोठरियाँ भर रखी हैं वो सारे लोगों के गरीबों के पैसे से। और मैं बाकी इसके ये ये इसका ये नहीं है कि हमारा बिजारनी एक लास्ट लक्ष्य है कि बिजारनी पंचायत ही हमारा लास्ट लक्ष्य रहेगा। हमारे बहुत सारे युवा साथी जो है विभिन्न विभिन्न स्थानों में काम कर रहे हैं और मेरी सभी सोशल एक्टिविस्ट जितने भी हैं, मैं कोशिश, मैं उनसे भी संपर्क करने का प्रयास कर रहा हूँ कि कम से कम कोशिश करें कि अपने जहाँ पे अपनी जो आपकी पंचायत है उसमें कम से कम कमीशन के ऊपर बात करने का काम करें, उसमें कम से कम अपने वेंडर्स पेमेंट्स के रिलेटेड काम कर रहे हैं। मैं भाग भर, मैं भद्रवाह के जितने युवा हैं या जितने और और युवा जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी युवा, उनसे यही प्रार्थना करूंगा कि कम से कम इसमें हमें देखने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा घोटाले और गफले जो है हमारे एरियाज़ में चल रहे हैं, लेकिन कोई भी आवाज़ उठाने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि जब हमें अपना मान के चलो एक व्यक्ति को एक साल का डंगा दिया जाता है, मान के चलो उसको एक कार्ड का काम दिया जाता है, तो वो कार्ड का काम उसका एक पर्सनल पर्सनल है, वो उसको दिया ही जाएगा, वो गवर्नमेंट ने देना, वो किसी ने उसको पर्सनल नहीं दिया। इसका मैं सभी लोगों से यही प्रार्थना करता हूँ कि आप इसके इस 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 सोच में नहीं रहें कि आपको ये लगता है कि कोई सरपंच, कोई मेंबर, कोई आपको काम दे रहा है तो वो घर से दे रहा है, उसका वो आपका पर्सनल इंटरेस्ट है, पर्सनल हक है। और किसी व्यक्ति को अगर ऐसी कोई दिक्कत आ रही है कि उसको काम नहीं दिया नहीं दिया जाता है करने, तो आप आप हमें अप्रोच कर सकते हैं। अगर हमें अप्रोच नहीं करें तो आप दो चार लोग इकट्ठे होकर डीसी के पास जा सकते हैं और वहाँ से आप अप्रूवल ले सकते हैं और आपको काम मिलेगा। कोई बहुत बड़ा मुश्किल काम नहीं है, लेकिन आप लोगों ने, हम लोगों ने, आप नहीं मतलब हम सब लोगों ने मिलके जो है इस सिस्टम को इतना करप्ट कर दिया है कि ये आ, आज के टाइम पे बहुत एक पीक पे चला गया है। और आप ये विश्वास करें कि जहाँ पे काम ही नहीं होते हैं और वहाँ पे बिल निकलने के बाद आज काम हो रहे हैं, लानत है ऐसे काम पे कि वहाँ पे कोई भी मतलब डिपार्टमेंट के लोग कहाँ सोए हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रही है कि डिपार्टमेंट के लोग सोए हैं और वो चाहते हैं कि मतलब इतना बड़ा इशू होने के बाद भी जो है हम खासकर जो बिजारनी पंचायत के अंदर मसले में जो हो रहा है उसमें जो है हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। जो लोग हम हम लोग जिन लोगों ने हमने आवाज़ उठाई थी हमारे खिलाफ जो है ज़्यादती हो रही है, हमारे खिलाफ जो है षड्यंत्र हो रहे हैं, हमारे खिलाफ जो है एक ऐसी मुहिम छिड़ी जा रही है कि हम हम जो है इनसे पैसे की डिमांड करते हैं, हम इनसे पैसे लेते हैं, हम इनसे हम इनसे ये कहते हैं कि आप हमारे लिए दस लाख लो, हमारे लिए डेढ़ लाख दो। और ये बहुत सारे ये जो एजेंडा जो इनका है ये हम कतई ही जो है सक्सेसफुल होने नहीं देंगे, चाहे इसके पास कितनी शक्ति हो का, चाहे इन लोगों के पीछे कितनी ताकतें जो जो हैं इनको आगे बढ़ाने का प्रयास करें। लेकिन जब तक जब तक मैं एक क्लियर फिर से क्लियर करना चाहता हूँ, अगर एडमिनिस्ट्रेशन ने विद इन डेज़ में अगर बिजारनी पंचायत के अंदर अगर फैसला नहीं लिया तो आप ये ना समझे कि आने वाले टाइम में हम इतना चुप रहेंगे और इतना इतना जो है नरमी बरतेंगे। आने वाले टाइम पे जो है हम नरमी नहीं बरतने वाले हैं और इसमें एक बड़ा एजिटेशन का मोड जो है आने वाले टाइम पे हम इस पे करेंगे, क्योंकि एक एक बिजारनी का ये ये एक बिजारनी जो, एक बिजारनी में इतना हो, इतना होल स्कैंडल हुआ है, सबको पता है, एडमिनिस्ट्रेशन को खुद पता है बड़े बड़े अधिकारियों को पता है, लेकिन वो इस जो यहाँ पे इतना बड़ा स्कैम हुआ है उसको बचाने में सारे लगे हैं। बहुत सारे लोग इसमें लगे हैं, मैं उनसे भी अपील करूँगा क्योंकि एक बार आप भी अपने अपने आप, आपे में झाँक के देखें। आप ये कतई ना करें कि गलत सही को गलत करने, सही को गलत और गलत को सही करने में ना लगे रहें। आप चाहें तो इसको एक अच्छे से इसमें इन्वेस्टिगेशन होने दें और जो लोग इसमें इन्वेस्टिगेशन में बाधा कर रहे हैं, एक साल से हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग इसमें सेल्फ इंटरेस्ट दिखा के इस इंक्वायरी को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। हम कतई इसको इंक्वायरी को रोकने का जो ये लोग कर रहे हैं, हम इनमें कभी कभी इनको इनको कामयाबी नहीं होने देंगे कि ये जितनी ताकत लगा रहे हैं लगाएँ, लेकिन हम इस इंक्वायरी को खोने ही हो, हो, होना ही मतलब होना ही होगा। और एंटी corruption ब्यूरो, जिस हिसाब से एंटी corruption ब्यूरो की हम जब से हम इस केस में जब हाँ जब से हमने इसमें पर्सनल इंटरेस्ट दिखाया कि हम अपनी पंचायत में एक साफ़ सुथरा माहौल पैदा करें, हम इसमें चाहते हैं कि हम अपने एरिया में डेवलपमेंट कराना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे रास्ते सही हों, हम चाहते हैं कि हमारी व्यवस्था ठीक हो, हम चाहते हैं कि यहाँ की बिल्डिंग्स ठीक हो, हम चाहते हैं कि यहाँ पे पूरा सिस्टम ठीक हो, लेकिन कुछ लोग पर्सनल इंटरेस्ट के लिए इतने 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 गिर चुके हैं कि जो हमें टारगेट कर रहे हैं कि हम हमारे मतलब एक अच्छा एक हमारे ग्राउंड पे इम्प्लीमेंटेशन करने के बावजूद जो है हमारे विरुद्ध जो है खड़ा होकर हमारे खिलाफ षड्यंत्र करें। तो मैं मैं उनसे ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखता हूँ कि वो षड्यंत्र करें, लेकिन मेरी अपील रहेगी सभी साथियों से, सभी और लोगों से कि आप इसमें ज़्यादा सेल्फ इंटरेस्ट दिखाएं और इसमें जो अच्छे अच्छे लोग हैं मैं चाहूँगा उनसे भी अपील है कि इस जो इस मुहिम में जो हमने चाहा था कि हम इसमें एक एक अच्छे से इंक्वायरी कराएंगे, लेकिन इसमें इंक्वायरी को भी रोका जा रहा है। और एंटी corruption ब्यूरो एक बहुत ऐसी एजेंसी है, लेकिन ये भी आज हमें लगा पता कि ये भी जो है ये भी दबाव के अंदर काम नहीं करती है। और जिस एजेंसी को जिस एजेंसी को एक साल से केस सौंपा गया, आज तक वो ग्राउंड पे उस उस एजेंसी ने कोई काम अच्छे से नहीं किया। इसका मतलब हम इसका मतलब हमें एंटी corruption ब्यूरो पे भी शक हो रहा है कि वो भी सही तरीके से ग्राउंड पे जो है इंक्वायरी नहीं कर रहे। इसका मतलब एंटी corruption भी कहीं ना कहीं से इन लोगों के साथ मिली होती है। ये हमें आज जो है प्रैक्टिकली करने को देखने को मिल रहा है, जहां हमें ये लग रहा है अगर एंटी corruption ब्यूरो इतना एक्शन में आना था उन्होंने, अगर इतना काम करना था उन्होंने तो वो आज आज से एक साल एक साल जब उनको हमने इंक्वायरी के लिए बुलाया था, तब तक, तभी तक उनको जब तक हमने रिमाइंडर नहीं भेजा, तब तक उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। इसका मतलब कहीं ना कहीं इसमें कोई ताकतें हैं जो ताकत जो है इसको काम को रोक रही है। और इसके साथ साथ मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि आप, ये कोई सीमित नहीं है कि हम इसमें कोई पर्सनल इंटरेस्ट के साथ हम काम कर रहे हैं। हमारा लाखों का रुपया जो है, लाखों का रुपया जो है हमें गबन हो चुका है। करोड़ों करोड़ों में हमारा पैसा भी गबन होने की कगार पे है, जिसमें वेंडर पेमेंट कम से कम दो सालों का अगर निकाले हम तो लाखों रुपया जो है लोगों को नहीं मिला। हमारे पास प्रमाण है, हमारे पास प्रूफ है, हमारे पास प्रमाण के तर्ज पे कह रहे हैं। कल हम वही और और ये लोग जब हम कोई बात करते हैं तो ये लोगों को अपने साइड करने का प्रयास करते हैं तो इनका जो है सफल हम नहीं कर होने देंगे। और इन्होंने जो जो आ, मतलब इनके इनके हम इनसे हम तो कोई अपेक्षा नहीं रख सकते कि इन्होंने जो जो कारनामे की बार बार हम नहीं बताएँगे आपको, लेकिन फिर भी फ़िलहाल हम इस इस वीडियो के माध्यम से हम अपने जो जितने भी लोग हैं जहाँ जहाँ भी लोगों को दिक्कत और परेशानी हो रही है, हमें संपर्क करें। हम हमेशा बिना किसी के, बिना किसी ब्लैकमेलिंग का कोई ऐसे डिपार्टमेंट के ख़िलाफ़ हम कभी नहीं जाते हैं, हम किसी ऐसे मुलाजिम के ख़िलाफ़ कभी नहीं गए, कभी हमने किसी और डिपार्टमेंट की कभी मुखालफत नहीं की। और इस वीडियो के माध्यम से मैं बाकी डिपार्टमेंट्स के लोग जो साथी हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनको ये बता देना चाहता हूँ कि आप ये, आप अपने, आप ये बोलेंगे कभी Akash Parihar ने किसी के, किसी से डिमांड की, कभी Akash Parihar ने कोई आपसे कोई ब्लैकमेलिंग का काम किया। ब्लैकमेलिंग बोलने से नहीं होता है, ब्लैकमेलिंग जो करते हैं हमें पता है कि कौन ब्लैकमेलर है कौन नहीं है। तो ये हमें कोई ब्लैकमेलिंग का धंधा नहीं है, ये हमारा एक पंचायत है जहाँ पे कुछ ऐसे मसले हुए जिसमें लोगों को नहीं पूछा गया, जिसमें खुद से लोगों ने, खुद से कुछ लोगों ने मिल के जो है डिपार्टमेंट से मिल के इस पैसा गबन किया। और अगर इस इंक्वायरी, ये इंक्वायरी सही तरीके से नहीं होती तो इसका जो कड़ा रूप जो है, कड़ा इसका और भी जो इसके पार्ट्स जो है वो दिखेंगे। अगर विद इन डेज में इन्होंने इसकी इंक्वायरी अगर सही तरीके से नहीं की, अगर इस इंक्वायरी में अगर जिस जैसे अभी कुछ वीडियोस यहाँ आए हुए थे और उन्हें इंक्वायरी की, अगर उन्होंने एक एक प्रतिशत भी यहाँ से झूठ झूठ मतलब सच को झूठ करने में अगर उन्होंने एक भी प्रतिशत कुछ भी अगर उनसे हुआ तो वो इंक्वायरी के जो ऑफिसर हैं वो भी सुन लें कि आप ये ये ध्यान में ना रखें कि आपके पास कितनी पावर है, वो पावर आप अपने पास रखें। हमारे पास ऊपर वाले की बहुत सारी पावर है कि हम भी अपनी पावर का इस्तेमाल करेंगे और हम पूरी पावर इस्तेमाल करेंगे। अगर आप लोग हमारे खिलाफ जो है एक षड्यंत्र रचेंगे, अगर आप अगर आप बड़े बड़े लोग जो है सच, झूठ को सच और सच को झूठ करने में लगे रहेंगे तो आप लगे रहे। आप हाँ, एक जो लोकतंत्र, इस लोकतंत्र के देश में अगर आप ऐसा काम करेंगे तो हम देखेंगे आने वाले टाइम पे हमें जो जिस विषय पे हमें जाना होगा हम करेंगे। और इसमें बहुत सारे लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है कि आकाश ने पैसे खाए। ये मैं गीता और रामायण की कसम खा के कहूँगा कि मैंने एक भी रुपया ना किसी से लिया, ना मैंने किसी से डिमांड की है कि हम आपसे कोई पैसा लेंगे या हम कोई ये कोई ये कोई कंप्रोमाइज़ का कोई सीन है। तो मैं सभी जो जितने लोग हैं जिनको ये लग रहा है कि ये आकाश जी जो है कंप्रोमाइज़ करने पे आ चुके हैं तो ये कंप्रोमाइज़ किसी भी हद पे नहीं होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और अगर विद इन डेज़ में कुछ दिनों का फिर से हम एंटी corruption ब्यूरो को टाइम देते हैं, अगर वो भी कुछ नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे, उनके खिलाफ भी जो है हम कोर्ट में जाएँगे और उन, उनके खिलाफ हमें फिर से करना पड़ेगा, क्योंकि अगर जिस प्रकार से हमें लग रहा है, आज विद इन डेज़ में हमने देखा कि पुराने कामों को कराया जा रहा है, इसका मतलब एंटी corruption ब्यूरो के भी इसमें इंटरेस्ट है, वो भी कुछ दिनों से कुछ काम ग्राउंड पर नहीं कर रही है तो इसके जो भी नतीजे होंगे आने वाले टाइम पे दिखेंगे। और ये Bijarni panchayat is not our last mission, ये हमारा फर्स्ट है। और हम और भी पंचायतें जहाँ पे गलत हुआ है, हम और भी लोगों से ये कहेंगे कि जहाँ जहाँ पे जिस पंचायत में भी चाहे वो किसी भी तरह का गफला और घोटाला हो, जहाँ पे किसी भी से भी कोई कमीशन ली जाती है। और आपको एक और बता दूँ मैं बात कि आप देखें कि आज के टाइम पे हर एक ऑफिस में लिखा है कि आपको से अगर कोई रिश्वत माँगता है तो आप डीसी से डीसी साहब से संपर्क कर सकते हैं, चाहे आप तहसील में देखा होगा आपने। लोगों से मैं अपील करूंगा कि ये जो आपको हम लोगों को बीमारी लग चुकी है, हम जो लोगों को ये लत लग चुकी है कि हम हर एक जगह पे जो है लोगों को खुद से रिश्वत देते हैं, तो ये काम जो है हमें नहीं करना चाहिए। हमें चाहिए कि हम इन कामों से हटें, हमें चाहिए कि हम आज के दौर में भी अपनी मेहनत के साथ जो भी काम बने, और अगर कहीं पे गलत होता है तो उसके लिए आवाज़ उठाएं। एक एक आदमी को एक बलि का बकरा ना बनाएं और उसके लिए खुद भी उठें और जागे हैं। मैं बिजारनी के लोगों से और बाकी लोगों से भी कहता हूँ कि आप अपने ज़मीर, अपने दिल पे हाथ रख के कहें कि, कि सही में यहाँ पे गलत नहीं हुआ। अगर उन लोगों कुछ सभी लोगों को ये लग रहा है कि अगर यहाँ पे सही हुआ है तो मैं भी इस काम को छोड़ दूंगा, मैं भी इस काम से परे हो जाऊंगा कि ठीक है जी, अगर आप पूरी जनता को ये लग रहा है कि सब कुछ अच्छा हुआ है, अगर इतने लाखों रुपए यहाँ पे बैक बैक साइड से निकले, बिना किसी बिल के निकले, तो ठीक है, मैं भी अपनी साइड रहूँगा, लेकिन आप मुझे खाली टारगेट ना बनाएं। आप खुद भी निकलें, सभी लोगों से मैं अपील करता हूँ कि खुद से निकलें, अपने हक मांगने की कोशिश करें, बिना एक एक इंसान को टारगेट ना करें और एक इंसान को ही खाली एक हम मेरी भी फैमिलीज है, मेरे भी परिवार हैं, तो मैं मैं अगर लोगों के लिए लड़ रहा हूँ तो लोगों को भी चाहिए कि इसमें सपोर्ट करना चाहिए, लोगों को भी चाहिए कि वो भी आगे आएँ, जितने युवा हैं उनको भी चाहिए कि यार हमारी पंचायत में कुछ हो रहा तो हमें आगे आना चाहिए। मैं कोई लीडरी के लिए नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई किसी कोई लीडर बनने के लिए ये ख्वाब नहीं कर रहा हूँ, मैं इसीलिए आया हूँ कि चाहता हूँ कि मैं अपने एरिया, हम अपने एरिया में कुछ, अगर हम मजदूरी करते हैं, हम दिहाड़ी लगाते हैं, हमें, मैं खुद एक मजदूरी करता हूँ, मैं खुद एक घर में काम करता हूँ, तो मैं कोई एक इतना बड़ा वो नहीं हूँ कि मेरे मेरे पास इतना पैसा और मैं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं समाज के लिए अगर कर रहा हूँ तो समाज के लोगों का भी दायित्व बनता है कि समाज के लोग भी हमें सपोर्ट करें। और अच्छे लोग जो अगर हमारे गांव से या बाकी बाकी पंचायतों से भी, उनको भी चाहिए कि अगर हम अच्छा काम कर रहे हैं तो हमें सपोर्ट करें, ये ना करें कि हमें पीछे से टैग लगाएँ कि हाँ जी ये ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं। जब तक प्रमाण और तथ्य के आधार पे बात करनी चाहिए, किसी के भी बिना बात सुनने के कोई भी बात ना करें। और जिसको कोई लगता है ऐसे कि ऐसे हुआ है तो आप मुझे संपर्क भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं यही बात कहूँगा कि Akash Parihar ने किसी के साथ कोई समझौता नहीं किया। आज के वीडियो जो थी कि बहुत सारे लोगों को ये लग रहा था कि आकाश के साथ जो है कंप्रोमाइज़ किया गया इस चीज़ का कि पंचायत में जो चल रहा है वो ठीक चल रहा है, लेकिन जो भी चल रहा है वो गलत हुआ है और अभी भी गलत हो रहा है कुछ चीज़ों में। हम कुछ चीज़ें अभी शेयर नहीं करते हैं क्योंकि यहाँ पे जब हम कोई चीज़ शेयर कर रहे हैं तो उस चीज़ को सुधारने का काम किया जाता है। कुछ चीज़ें अभी भी यहाँ हमारी पंचायत में खलबली अभी चल रही है, अभी हम उसका हाँ, उस पर भी काम कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कभी कभार मैं फ़ोन अटेंड नहीं कर पाता हूँ कुछ लोगों का, हो सकता है मैं कभी कभार आज कुछ टाइम से लाइव नहीं आता हूँ। तो इसका कारण ये नहीं है कि हम छुप चुके हैं, हम खा गए हैं, हमने कुछ नहीं खाया है। हमारा बिल्कुल मिशन, और ये भी नहीं है कि हम किसी कोई कोई एजेंडा है हमारा कि इंटरनली हम लोगों को तोड़ रहे हैं या जोड़ रहे हैं, ये कोई मकसद नहीं है हमारा। हमारा मकसद है जहाँ पे गलत हो रहा है, हमारे पैसे लूटे जा रहे हैं, हमारा हक छीना जा रहा है, तो हम वहाँ पे आवाज़ उठाएंगे। वो हर एक व्यक्ति का अधिकार है, डेमोक्रेसी है, लोकतांत्रिक देश है, हमें आवाज़ उठाने का हक है। हमारा कोई पर्सनल ऐसा इंटेंशन नहीं है कि हम कोई और विरोध में काम कर रहे हैं। कुछ लोगों को बड़ी चीज़ें लग रही हैं तो वो उनको भी मैं बता देना चाहता हूँ कि हमारी कोई और इंटेंशन नहीं है। हमारी इंटेंशन है तो समाज हित के लिए, हमारे गांव में, हमारे घर में अगर कुछ गलत होता है, अगर हमारा हक छीना जाता है तो हम हक के लिए लड़ाई, हमारा दायित्व है कि हम हक के लिए लड़ें। और मुझे नहीं लगता है कि कोई हक से, अगर हक की लड़ाई लड़ने के लिए किसी को कोई पनिश किया जाए, किसी को कोई पीछे से उसको कुछ ऐसा षड्यंत्र रचे जाए, तो वो षड्यंत्र भी मैं उनसे यही कर प्रार्थना करूंगा कि मैंने कोई पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम नहीं कर रहा हूँ। और यही प्रार्थना है कि आप सभी सहयोग करें और इस कार्रवाई को जो है, जो हमारी पंचायत के अंदर कार्रवाई हो रही है और विभिन्न पंचायतों के अंदर भी घपले और घोटाले है, 14 FC का है, यूथ क्लब्स की है, बहुत सारी और विषय है। मैं ज़्यादा और विषय पे नहीं जाऊंगा, लेकिन जो विषय है उस पर मैं बात करूंगा कि जो युवा है उनको चाहिए कि अपने एरिया की डेवलपमेंट करने के लिए चाहे किसी भी हद तक जाना पड़े तो जाना है। हमें अपने जो है, अपने हक के लिए लड़ तो सकते हैं ना हम, अगर किसी और कोई और काम नहीं करें तो अपने हक के लिए लड़ने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। और बार बार मैं यही कहता हूँ कि जो लोग मेरे आ, कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि आकाश जो है इस काम से पीछे छोड़ दे और मैं उन लोगों की बात सुनूं, तो ये आपकी गलतफहमी है। Akash Parihar जो है, या मैं जो हूँ, जो मैं बार बार इसलिए नाम लेता हूँ क्योंकि लोग Akash Parihar के नाम से जानते हैं, तो मैं उनसे सभी से यही प्रार्थना करूंगा कि आप सभी का साथ रहे, सहयोग रहे, तो हम जो है समाज हित के लिए जहाँ भी आप किसी भी वर्ग को हमारी ज़रूरत हो तो हम आगे आएंगे, हम काम करेंगे। और हमारा एक देखिए, मेरा पर्सनल ये है कि मैं जो है, मैं एक खुद से जो है, खुद से मजदूरी करके, मजदूरी का, मजदूरी खुद करता हूँ। और आप चाहे तो बहुत सारे लोग मुझे अच्छे तरीके से जानते हैं, जो हमारे नियर अबाउट्स लोग हैं, वो अब अच्छे से जानते हैं और मैं खुद से जो है सेल्फ काम करके लोगों की तरह ये नहीं कि बिना आ, काम के हम हमने कोई बिल्डिंग बना दी बिना काम के उन्होंने लाखों रुपए की वो कर दिया। तो जो भी काम करते हैं काम करके अपने लिए जो जो ये कपड़ा है ये हल्का फुल्के जो भी कपड़े लगाते हैं घर के और अपने जो है अपने पैसे मतलब जो हम मजदूरी करते हैं उसके यहाँ पे हमारे जो जो भी वस्त्र लगे हैं या जो हमारा कोई है ऐसी कुछ हमारे जो ये लगा हुआ है तो वो सारा जो है मजदूरी करके ये है कि किसी तरह जो इन इन लोगों की तरह हराम का खाया हुआ नहीं है, जो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं बैक साइड पे, जो ये कहते हैं कि Akash Parihar क्या है या क्या करता है वो तो सबको ये बता दूँ कि मैं एक सिंपल इन साधारण व्यक्ति हूँ, मैं कोई इनकी इनकी तरह बिना काम के हमने कोई बिल्डिंग नहीं बनाई, बिना काम के हमारे पास लाखों का टर्नओवर नहीं है। तो इस, इसके लिए साफ साफ मैं ये कहूँ और युवा से हमेशा अपील है कि यार अब युवा को चाहिए जिसके, जिनके घरों के लिए मैं उठ रहा हूँ, जिनके लोगों के लिए मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ, कम से कम उन लोगों को थोड़ी सी, थोड़ा सा उनके दिमाग में ये होना चाहिए कि यार ये लड़का अगर किसी अपनी फैमिली को दाव पे लगा के हमारी फैमिली को कितना, इस केस के बाद मेरी फैमिली को कितना हरास किया गया, मुझे कितना हरास करने की कोशिश कर रहे हैं, अभी कर रहे हैं, पहले किया। तो मुझे कभी कभी ये होता है कि मैं समाज जिन लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ वो लोग क्या कर रहे हैं। अगर मान के चलो मैं काम कर रहा हूँ, कम से कम मेरे पीछे सपोर्ट तो होनी चाहिए कि यार हाँ जी ये लड़का काम कर रहा है, या दस लोगों को यही बोले यार ये ये सच्ची में ऐसा हुआ है। लेकिन वो लोग और वो लोग जो लोग एक टाइम ऐसा था कि जो लोग बोलते थे कि यहाँ पे कुछ नहीं, और वो लोग हमारे पीठ के पीछे बोलते हैं कि सब कुछ हुआ है, और वो लोग शो करने का, दिखाने का कि वो सब कुछ हुआ है। तो ये जो जितनी नौटंकी बाजी जो चल रही है वो नौटंकी कभी मैं सक्सेसफुल होने नहीं दूंगा। और जिस विषय तक अभी तो फ़िलहाल कुछ हम साधारण तरीके से हम कर रहे थे, लेकिन जहाँ पे मुझे लग रहा है अभी अभी फ़िलहाल कुछ लोग हैं जो है, जो आ, कुछ लोग नहीं बल्कि कहूँगा कुछ बहुत सारे लोग जो हैं ये एक साइड हो चुके हैं और मिल के जो है इस जो पंचायत का जो है कबाड़ा करने में लगे हैं। जितना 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 पैसा खाया और इस पैसे के खाने के बाद भी जो है इसको ख़त्म करने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए मुझे पर्सनल इंतज़ाम और मेरे लिए एक बड़ा जाल जो है बुन रहे हैं, उनको मैं यही प्रार्थना करूँगा कि पहले अपने आप को देखें। अगर आपको ये लग रहा है कि आपने सब कुछ सही किया है तो आप अपने भगवान से अपने साक्षी होके, आप अपने बच्चों के साक्षी होके देखें कि यार हमने क्या किया, या आकाश गलत कर रहा है, या सही कर रहा है। तो बाकी युवाओं से मेरी अपील रहेगी कि आप जो है अपने डेवलपमेंट के कामों को कराने के लिए खुद आगे आएँ, खुद से बात करें, खुद भी आप आगे निकलने का प्रयास करें। एक किसी एक हम कोई ऐसे ठेकेदार नहीं है कि हमने ठेका लेके रखा है कि हम ठेका कर, मतलब हमें बोला भी जाता है ऐसा कि आप कोई ठेकेदार हो। तो इसलिए चाहिए कि सभी युवा जो है मिलके एक अगर अपने एरिया की डेवलपमेंट करेंगे तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं सभी लोग अगर आवाज़ उठाएंगे तो यूनिटी मतलब एकता में बल होता है मतलब सारे लोग अगर बात कर रहे हैं तो उसमें जो है वज़न जो है ज़्यादा होता है। फ़िलहाल जैसे मैं बोल रहा हूँ तो हमें हमें तो चलो हम प्रमाण के तथ्य पे कह रहे हैं, कोई भी ऐसे हवा में बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को ये लग रहा है कि हाँ जी वो कुछ कर रहा है, वो ये कर रहा है, वो कर रहा है। बहुत सारी पीछे से बातें हो रही हैं, लेकिन हमें उन बातों पे जाने की ज़रूरत नहीं है। हमें जो हमारा मिशन है कि हम समाज के लिए लड़ें, समाज के लिए मरें तो हमारा लक्ष्य यही है कि हम यार समाज के लिए अपने जीवन के साथ साथ हमारे परिवार के साथ साथ हम कुछ लोगों के लिए कुछ कर पाएँ। अगर हमने कुछ किया, अगर हमने, अगर हम किसी चीज़ को जानने, जान रहे हैं, हमें हमें दस चीज़ों का अगर पता चल रहा है तो हमें चाहिए कि हमें लोगों तक वो चीज़ें पहुंचानी चाहिए। और कहीं पे अगर किसी का अहित होता है तो हमें चाहिए कि हम उनकी मदद कर सकें ताकि वो उन लोगों का, उन लोगों को बेनिफिट्स हो सके। तो बहुत सारे जो है बातचीत जो आज मैंने आपसे कहा कि जो विषय जो है आजकल जो है चल रहे हैं, सर्कुलेट हो रहे हैं, तो मैं उसी पे बात करने वाला हूँ और क्लियर करने वाला हूँ कि मैं किसी भी हद तक गलत चीज़ के साथ कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। आज लिख ले, लिख के ले लो, दस साल के बाद लिख के लेना, मैं कभी भी गलत चीज़ों के साथ कभी कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। मैं किसी भी हद तक मतलब मैं अपने आप को ख़त्म कर सकता हूँ, लेकिन कंप्रोमाइज़ कभी नहीं कर सकता। मैं अपना जो है मेरा, अगर मेरा कुछ मुझे कुछ किसी किसी भी तरह का नुकसान हो रहा है, मैं नुकसान झेलने के लिए तैयार हूँ, कंप्रोमाइज़ कभी नहीं करूँगा। मेरी लाइफ स्पाइल हो रही है, मैं कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। मेरे परिवार को अहित हो रहा है, मैं कभी कंप्रोमाइज़ नहीं, गलत चीज़ों के साथ कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। इसकी एक गांठ बांध लो आप कि मैं कभी कंप्रोमाइज़ करने वाला हूँ ही नहीं। और अगर जिन लोगों को ये लग रहा है कि कंप्रोमाइज़ हो और हम सारी चीज़ें जो हमने इतने बड़े घोटाले और गफले किए और वो सारे एक मिनट में ख़त्म हो जाएंगे, वो ऐसे होने वाले नहीं। और जो लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं, मैं बार बार उन लोगों को ये कह रहा हूँ कि यार आप लोगों को शर्म भी नहीं आती है कि आप लोगों को खुद से पहले अपनी आँख, अपने अब मैं सभी उन लोगों से कहता हूँ कि यार आप लोगों को कभी ये नहीं दिखता कि एक गरीब व्यक्ति का अगर कोई अहित हो रहा है, उसका एक एक बाथरूम बनता है और उसको दो हज़ार लिए जाते हैं, आपको ये शर्म नहीं आती कि प्रधानमंत्री आवास योजना का घर बन रहा है और दस हज़ार उसको लिए जाते हैं। आपको ये शर्म नहीं आती है कि एक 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 इंसान के एक दीवार लग रही है और एक लाख रुपए का काम है और उसको सत्त हज़ार दिया जाता है, उससे भी उसको एक कार्ड के पैसे लिए जाते हैं और उसको चालीस हज़ार की जो वेंडर पेमेंट होती है उस वो एक रुपया एक रुपया नहीं दी जाती है। आप लोगों को ये शर्म नहीं आती है, इस इसके लिए कभी आप आवाज़ नहीं उठाएंगे, इसके लिए कभी आप स्टडी नहीं करेंगे कि यार हम अगर कुछ हो रहा है तो उस पर स्टडी करें। मैं उन लोगों से यही बार बार ये मुझे कभी कभी गुस्सा आता है कि क्या वो लोग वो लोग कभी उस चीज़ पे स्टडी नहीं कर सकते यार कहीं पे गलत हुआ है तो किस किस चीज़ों में गलत हुआ है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। वो मतलब ये है कि वो सफाई देने में लगे हैं।
वो चाह रहे हैं कि हम जी ये हो, वो हो, उनकी सियासत बंद हो तो मुझे किसी की सियासत की नहीं है। मैं, हम हम जो है, हम अपना हक मांग रहे हैं, किसी से कोई भीख नहीं मांग रहे हैं। हमारे हमारे अगर हम, हम हमारा अगर हक लिया जा रहा है, हम उन गरीबों का हक लिया जा रहा है तो हम कभी बंद, आप जिन, जो चीज़ें मैंने कही कि आप, आपको लगता है अगर वो चीज़ें हो रही हैं तो क्या लगता है वो सही है? एक गरीब को बारह हज़ार का अगर एक बाथरूम दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ़ से, उसको दो हज़ार लिए जाते हैं, किस चीज़ के? दो या तीन हज़ार लिए जाते हैं, वो किस चीज़ के लिए जा रहे हैं? क्या एक बारह हज़ार में एक बाथरूम बनता है? हमें तड़फ होती है कि वो बारह हज़ार उनको मिलना मिलना चाहिए। हमें तड़फ होती है एक व्यक्ति को अगर एक लाख रुपया के काम मिला, मिल जाता है, मिलता है और उसको पहले ही बोल दिया जाता है कि तुझे साठ हज़ार का, पचास हज़ार का काम करना है और पचास हज़ार की उम्मीद नहीं रखना, तो क्या आपको ये, आप लोगों को ये नहीं लगता है कि एक पंचायत में अगर पचास पचास हज़ार ऐसे चले जाएँगे और उस व्यक्ति के लिए उसना, उस बेचारे ने कितना काम करना है, ये पचास हज़ार में वो कितना एक काम कर सकता है? ये बातें कभी भी आप सर्कुलेट क्यों नहीं करते? इन चीज़ों को कभी आप दिमाग क्यों नहीं लगाते हैं कि यार ये चीज़ें गलत हैं या ये सही हैं? उस चीज़ के लिए कोई भी व्यक्ति जो है बात करने के लिए राज़ी नहीं। मुझे कोई समझ नहीं आती कि ये लोग जो है उस उस चीज़ पे स्टडी क्यों नहीं करते हैं। और जो दुनिया को पता है कि आरडीडी डिपार्टमेंट क्या चल रहा है, दुनिया को पता है। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं बोल सकता है मुझे डोडा के अंदर, डोडा डिस्ट, खासकर डोडा डिस्ट्रिक्ट के अंदर या हमारी पंचायतों के अंदर या हमारे ब्लॉक के अंदर कि हाँ जी यहाँ पे कोई कमीशन नहीं लाई जाती। बीस प्रतिशत एक कमीशन ली जाती है, वो प्रमाण के तथ्य पे मैं कहूँगा। ये लोग हमें सिखाते हैं, बार बार हमें टार्चर करते हैं। यार आप लोगों ने, जो जो लोग ये कहते हैं कि यार ये सही हो रहा है या गलत हो रहा है, उनको मैं ये कहूँगा कभी आपने मीडिया में आके बात की कि यार बीस प्रतिशत हमसे रिश्वत ली जाती है? उन सरपंचों से भी बात करूँगा जो लोग हमें कहते हैं कि यार आकाश गलत कर रहा है, ब्लैकमेल कर रहा है। कभी आप लोगों ने बात की कि बीस प्रतिशत हमसे लिया जाता है? कभी किसी व्यक्ति ने कहा कि वेंडर पेमेंट हमें नहीं मिलती है? हम बोलते हैं ना आपको कि बोलो आप लोगों को, बोलो आप समाज के अंदर ये बातें करो, कभी इसके लिए डिबेट करो, कभी इसके लिए बैठो, लेकिन कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता है कि हम इसके लिए बात करें। ना कोई सरपंच चाहता है, ना कोई कोई और व्यक्ति चाहता है, ना कोई आम नागरिक इसके लिए बात करने के लिए राजी है। तो ये पैसा हमारा है भाई साहब, ये हमारे पैसे हैं, ये हमारे हमारे जो है हर एक व्यक्ति के पैसे हैं और ये हर एक व्यक्ति का अधिकार है कि वो बात कर सके। और वो गवर्नमेंट के, हम इसके ऊपर कर रहे हैं, हम इस पे कर रहे हैं कि हम इस पे लगे हुए हैं। ये हमारा बिजारनी का एक मिशन ही, हम और भी पंचायतों में लगे हुए हैं कि जहाँ जहाँ पे गलत हो रहा है हम दे रहे हैं मेमोरेंडम, दे रहे हैं ना डिपार्टमेंट को, देखते हैं कब तक क्या होता है। हम एलजी साहब के भी माध्यम से कर रहे हैं बहुत सारी चीज़ें, लेकिन मैं चाहूँगा कि जो चीज़ें, जितनी चीज़ें पहले इस चीज़ को स्टडी किया जाए कि इतना पैसा जो है हमारा लिया जाता है तो हम हम क्यों आवाज़ नहीं उठाएंगे? हम कब तक मुंह बंद करके बैठे हैं? हम कब तक एक लाख में बिकेंगे? कब तक हम पचास हज़ार में बिकेंगे? कब तक हम एक पाँच सौ पाँच सौ में बिकेंगे? कब तक हम एक शराब के घूंट के घूट के पीने के लिए बिकेंगे? कब तक हम इस पैसे के लिए बिकेंगे? तो ये पैसे की उतनी अहमियत नहीं है। पैसा हर इंसान के लिए ज़रूरी, लेकिन इतना भी ज़रूरी नहीं है कि हम पैसे के लिए सब कुछ छोड़ दें। पैसा ही पैसा है और हमारे लिए कोई और चीज़ नहीं, हमारे लिए वो गरीब लोग नहीं, हमारे लिए वो गरीब जनता नहीं, हमारे लिए वो बहुत सारे मैंने देखे हुए व्यक्ति, वो भी जिनके घर में कोई जेंट्स नहीं है और उनको घर की ज़रूरत है, वो बार बार चिल्लाते हैं लेकिन उनको घर नहीं दिया जाता। वो बार बार चिल्लाते हैं, हमें बाथरूम चाहिए, बाथरूम नहीं दिया जाता है। वो ऐसे व्यक्ति हैं जिनके जो ऐसे जो जिनके महिलाएँ हैं, जो विधवाएँ हैं विधवाएँ हैं, जिनके पति नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं, समाज में हो रही हैं। और ऐसे भी लोग हैं जिन लोगों के कोई बेटा बेटी नहीं है, वो खुद एक बूढ़े बेचारे व्यक्ति ऐसे भी मुझे देखने को मिलते हैं, मुझे रोना आता है जब मैं देखता हूँ, उनकी कंडीशन देखता हूँ और वहाँ के सरपंच या बाकी मेम्बरान की मैं बात करूँ, उनके लिए मुझे शर्म आती है कि उनको वो वो लोग नहीं दिखते। कि उनके लिए कुछ ऐसा प्रावधान करें कि उनको कुछ उनको कुछ आ, उनको कुछ ऐसा दिया जाए कि ताकि उनकी कोई नज़रसानी की जाए। उनको बुलाया नहीं जाता किसी जगह पे और उन लोगों को चमचे और चिमटों को बुलाया जाता है हर एक सभा में हर एक जगह पे। जो जो चिमटे हैं जो ये जो मैं कहूँगा एक नया वार्ड मैंने निकाला कि जो चमटे और जो हैं ये लोग जो लोग दलगी करते हैं जो लोग लोगों के गरीब लोगों का खून और पसीना खाते हैं उन लोगों को हर जगह पे लिया जाता है। उन लोगों को कभी नहीं आज तक मैंने कहीं नहीं देखा कि उन लोगों को विधवाओं को कभी आगे लाने का मौका नहीं दिया जाता है। कभी उनकी बात नहीं सुनी जाती कि, कि उनको क्या चाहिए उनको किस चीज़ की ज़रूरत है। कभी एक उस व्यक्ति को नहीं ले लिया जाता है उस समस आगे कि जो जिसके कोई बेटा बेटी नहीं है जिसके कोई बहन भाई नहीं है जो बूढ़े बुज़ुर्ग हैं बेचारे और वो फैमिली में दो ही मेंबर हैं और उनका परिवार परिवार वो दो ही हैं। और उनको तो बेचारों को टाइम नहीं है कि वो कब आगे जाएँगे वो किससे बात करेंगे किसको भीख मांगेंगे। लेकिन इन लोगों को शर्म नहीं आती कि कभी उन लोगों को भी बुला के उनसे पूछा जाए कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। ये उन लोगों को जो मेरे लिए प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, कभी मैं उनसे बात करूँ, क्या उन, उनसे लोगों से आपने पूछा जब आपके पास इतनी बड़ी पावर है? मेरे पास तो कोई पावर नहीं है। मैं तो एक आम व्यक्ति हूँ, आम नागरिक हूँ। लेकिन मुझे दर्द है कि उन लोगों की जो, उन लोगों का जो दुख है मुझसे नहीं देखा जाता, इसलिए मैं लड़ता हूँ। मैं लड़ने का प्रयास करता हूँ जितनी मेरी कैपेसिटी है, जितनी मेरी क्षमता है। कभी उसके लिए किसी ने बात की, कभी उसी, उसके उसके लिए किसी ने सोचा? कोई कोई ऐसी पंचायत बताई जाए जिसमें पूरे ब्लॉक भागवा के अंदर की ऐसे व्यक्तियों को कि एक एक सभा ऐसी हुई जो विधवाओं, विधवा औरतें थी, उन औरतें हैं, उनकी बात सुनी गई। किसी ने नहीं सुनी है, मुझे पता है। उनको कभी बुलाया नहीं गया कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या आपके बच्चे को पढ़ाई, एजुकेशन अच्छे से मिल पा रही है, क्या आपके आ, बेटे को किसी कोई कपड़े की ज़रूरत नहीं है, आपके बच्चों को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। कभी पूछा? कोई नहीं पूछता है। उनके पास पावर है और ये पावर का मिसयूज़ करते हैं।
फिर कहते हैं कि हम जो है आवाज़ उठाते हैं और ये गलत आवाज़, ये कोई पॉलिटिकल पॉलिटिक्स चला रहे हैं, कोई पॉलिटिक्स नहीं चला रहे हैं हम। हमें उन, मुझे खासकर मुझे जो है उन लोगों को दर्द नहीं देखा जाता है, इसलिए मैं लड़ रहा हूँ। मैंने कोई पॉलिटिक्स नहीं करनी इन पॉलिटिकल लोगों की तरह। जो पॉलिटिक्स की राजनीति से सेक रहे हैं उनसे भी मैं ये कहूँगा कि ये लोग खाली राजनीति, आम व्यक्तियों में कहूँगा कि राजनीतिक जो है, राजनीति राजनीति में ज़्यादा इंटरफेयर ना करें, ज़्यादा राजनीति में इंटरेस्ट ना दिखाएं आप लोग, जिस चीज़ से हम आप उस एरिए में, अपने एरिए में आपके लिए अगर कोई कर रहा है उसको देखें। अगर आपका कोई, आपको ज़्यादा, मैं बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम बहुत कुछ कर रहे हैं, मैं उनसे यही अपेक्षा करूँगा कि आप करें ना, हमें दिखे कि कितने लोगों को, कितने ऐसे बूढ़े बुज़ुर्ग लोग जो परिवार जो जिनको घर से बच्चे निकाल देते हैं, उनके लिए आप क्या कानून या क्या करते हैं। आप अपनी पंचायत में कभी ये सर्वे किया है कि किस किस बूढ़े बुज़ुर्ग को आप घर से बच्चे निकाल दिया, उसके लिए आपने क्या किया? कुछ नहीं कर रहे हैं। ये खाली कहने की बातें हैं, करते कुछ नहीं है। ये बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल माइंड हमने लोग देखे कि जो लोग कहते हैं कि हम जी बड़ा कुछ अपनी पंचायत में बड़ी डेवलपमेंट कर रहे हैं, क्या डेवलपमेंट कर रहे हैं? बीस प्रतिशत तो आपने रोका नहीं। कोई ये बता दे मुझे कि कोई ऐसी पंचायत जहाँ पे ज़ीरो टॉलरेंस जो है कि वहाँ पे एक रुपया भी रिश्वत नहीं ली जाती, कोई कमीशन नहीं, कोई कुछ नहीं, और काम बन रहे, कुछ नहीं, कुछ नहीं है, ये सब बातें हैं। और कुछ लोग ये कहते हैं कि कुछ नहीं हो रहा है तो सब कुछ दिखेगा आने वाले टाइम पे। आज के युवा जो है हर जगह से हमें दिख रहा है कि उठ रहे हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो उन लोगों का दर्द जो है हमसे नहीं सहा जाता। मैं खुद मजदूरी करता हूँ, मुझे पता है कि कैसे मजदूरी की जाती है, हमें पता है, हम जानते हैं, हमें भी बहुत सारी चीज़ें फेस हुई हैं, हमें भी एजुकेशन सेटअप में कितनी परेशानियाँ आई, हमें कैसे क्या हुआ है। तो ये नहीं है कि हम कोई हवा में बात कर रहे हैं, हमने खुद देखी है जो चीज़ें, तभी हम जो है समाज में ये काम कर रहे हैं कि यार लोगों का भला हो, लोगों के लिए करें। बाकी कुछ लोग हैं उनको तो अपने लिए जीने के लिए, उन अपने जीने के अलावा तो कोई दिखता नहीं है, जिनके पास पावर्स उनको तो दिखता नहीं है किसी किसी एक व्यक्ति, कोई ऐसा व्यक्ति उनको मिल जाए और उसके लिए करें। आपको यार पावर थी आपके पास, लोगों के पास, कि आप कर सकते थे समाज के लिए, समाज को सुधारने के लिए। और जब आप इलेक्शन होते हैं तब आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं। और एक आ, मैं आपको सबसे बड़ी चीज़ बताऊं, हिंदिया हिंदू हिंदुस्तान के अंदर कसम खाना, मतलब मैं जब हम गीता की या रामायण की कसम या जब कोई ये लोग लेते हैं ना शपथ, तो मुझे हंसी आती है कि यार ये हंसी और दुख भी होता है अंदर से कि ये मज़हब का कितना अपमान करते हैं। जब वो गीता की कसम खा खाते हैं, जब कोई लोग कुरान की कसम खाते हैं कि हम हम देश के लिए जिएंगे, देश के लिए काम कर रहे हैं, समाज के लिए काम करेंगे, हम कोई ऐसा काम नहीं करें। और जब वो corruption करते हैं तब लगता है कि यार ये क्या कर रहे हैं, ये किस चीज़ की कसम खा रहे थे। और जो इसके ऊपर एजेंसीज बनाई गई हैं वो क्या कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें दिखती हैं। तो इसका मतलब है कि हम जो है समाज के लिए कर रहे हैं। तो जो सारी चीज़ें आज मैंने जो थोड़ी कुछ ऐसी भी चीज़ें बताई, जब मैं मुझे सीन याद आता है, दिखता है, उन लोगों के लिए कोई नहीं है जिन लोगों को ज़रूरत है, जिन लोगों को इन लोगों की ज़रूरत थी उन लोगों के लिए कोई नहीं है। उन बच्चों के लिए जिनके जिनके पेरेंट्स नहीं है उनके लिए ये नहीं है, कुछ नहीं। विधवाएं हैं जिनके लिए, जिनको इनको करना चाहिए काम, वो उनके लिए कोई ये कोई आगे नहीं आएगा। किसी को बाथरूम चाहिए उसको नहीं मिलेगा बाथरूम, जिसको दस बार बन गया उसको मिलेगा बाथरूम, जिसको घर एक बार मिल गया उसको मिलेगा, लेकिन जिसको नहीं मिलेगा, जिसको ज़रूरत है, जिसको सही में ज़रूरत है, उसको नहीं मिलेगा। और उसको भी मिलेगा जब वो पैसे देगा। ये जो माहौल बना के रखा है इसको चेंज करने की ज़रूरत है। आवश्यकता हमें कि यार हमारा ये जो हम कुछ लोग बोलते हैं कि गवर्नमेंट का पैसा है, गवर्नमेंट का पैसा किस गवर्नमेंट का है, कौन गवर्नमेंट है? हम लोग गवर्नमेंट हैं, हम लोग गवर्नमेंट्स बनाते हैं, हमारी हमारी सरकार है, हमारे लिए है, हमसे बनती है। तो ये जो मीन्स कंसेप्ट आप लोगों ने पाल के रखा है कि गवर्नमेंट ऊपर से आ रहा है, गवर्नमेंट पैसा दे रही है, यार वो हमारा ही पैसा है, हम पे ही खर्च होगा, हमें हमें लगाना है कि जहाँ ज़रूरत है, यानी कि हम लूट रहे हैं तो हम अपने पैसे को लूट रहे हैं, हम अपने घर को ख़राब कर रहे हैं, हम अपने घर को बर्बाद कर रहे हैं। अगर हमारा, जैसे हम अपने घर में रहते हैं और हमारे पास दस हज़ार है तो हमें चाहिए कि दस हज़ार में कैसे मैनेज करना है। तो अगर हम दस हज़ार का मिसयूज़ करें, मान के चलो बांट के खा लें कि चलो जी आज दस हज़ार उड़ा लें, आज फ्री में बीस हज़ार उड़ा लें, तो वही जब तक लोगों में ये कंसेप्ट पैदा नहीं होगा कि ये जो गवर्नमेंट का हम बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट का पैसा, नरेगा गवर्नमेंट का पैसा हमारा पैसा है, इस चीज़ को समझो आप लोग, ये हमारा पैसा है और हम पे यूज़ होता है और हम इसको यूज़ कर रहे हैं और हम ऐसे यूज़ कर रहे हैं कि जैसे किसी का मतलब किसी ने दिया हमने कोई गिफ्ट में, किसी ने अमेरिका ने हमें पैसे दे दिए और हम इधर बांट रहे हैं। ये हमारा पैसा, इसका मिसयूज़ हो रहा है। एडमिनिस्ट्रेशन और बड़ी बड़ी एजेंसी से भी हम बात कर रहे हैं कि यार मिसयूज़ हो रहा है हमारे पैसे का, इसको यूज़ में लाएं, सही तरीके से यूज़ करें। और जब कुछ लोग जब बात करते हैं तो बोलते हैं कि नहीं जी हमारा पैसा लैप्स हो गया, वापस चला। लैप्स नहीं, वो सेव हो गया, वो पैसा बचा। हमने जिसका मिसयूज़ करना था, दस बार एक नाली बनाई हमने और बारहवीं बार उसको नाली बनाना था। अगर किसी मेरे जैसे व्यक्ति ने कहा कि नहीं नहीं बनेगी नाली, तो लैप्स हो गया। तो लोगों को ये लगता है कि पैसा लैप्स हो गया, हमारा नुकसान हो गया। नुकसान नहीं हुआ, वो हमारा बेनिफिट हुआ। जब हमने एक बार कैलकुलेशन लगाया कि हमारे पूरे ब्लॉक के अंदर, हमारे ब्लॉक के अंदर अठारह पंचायतें और अठारह पंचायतों में करोड़ करोड़ रुपए अगर फंड्स आती है तो अठारह करोड़ फंड्स आ गई और अठारह करोड़ में करोड़ में अगर बीस प्रतिशत अगर कमीशन चली गई तो बता दीजिए कितनी कमीशन हुई। अठारह करोड़ में अगर बीस प्रतिशत निकाल दिया जाए, मतलब एक करोड़ में बीस लाख रुपया।
और हम आपको 20 लाख इंटू अगर 18 करें तो कितने करोड़ होता है? वो आप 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 करें मल्टीप्लिकेट, आपको पता चल जाए कि कितना कितना पैसा हमारा उन माफियाओं के हाथों में जा रहा है, जो लोग अपनी कुर्सियों पे बैठे हैं, जो लोग बड़ी बड़ी पावर है उनके पास, और वो उस पैसे का मिसयूज़ कर रहे हैं। और हम बोल रहे हैं कि पैसा लैप्स हो रहा है, बाकी पैसे लैप्स हो रहे हैं। तो ये इन चीज़ों को कब हम सुधरेंगे, कब हम समाज में जा, जागरूकता लाएं, कब ये पढ़े लिखे जो लोग हैं, युवा हैं, बहुत सारे युवा हैं, लेकिन किसी युवा को ये नहीं फिक्र है कि यार हम समाज के लिए कुछ करें। उनको लगता है कि यार हमारे लिए कब कोई फंड्स आए, कहाँ से हमें लाख रुपए का काम मिले जिसमें हम बीस हज़ार कमीशन दें और बीस लगाएं और पचास साठ खाएँ खाएँ। ये जो मेंटलिटी हमारी बनी हुई है ना, तब जाके तभी उस उस मेंटलिटी से हमारी कोई ग्रोथ नहीं होगी, ना ही हमारे ग्राउंड ग्राउंड में कोई काम होगा। अगर एक ब्लॉक में इतने करोड़ रुपए का गफला हो रहा है तो क्यों कोई आवाज़ नहीं उठा रहा है? इसके पीछे कारण ये है कि कुछ लोग जो जो पंचायतों में या बाकी जगहों पे पड़े हुए हैं, दस एक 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 पंचायत के अंदर पाँच दस लोग होते हैं और पाँच दस लोग एक हेड बने होते हैं, ठेकेदार बन जाते हैं, और वही ठेकेदार क्या करते हैं कि वही फंड्स इसको यूज़ कराते हैं, आगे पीछे लोगों को ठगाते हैं, ठुगूते हैं, और उसके बाद जब वो पैसा जो है उसका मिसयूज़ करते हैं, कमीशन भी देते हैं। मैं कसम खा के कहता हूँ कि कमीशन ली जाती है, बीस प्रतिशत तो एक, बाकी और जो ली जाती है वो अलग से। तो हमें इस सिस्टम को, मुझे कहा जाता है कि ये सिस्टम कभी बंद नहीं होगा। मुझे बहुत सारे लोगों से जब बातचीत होती है, आज आपसे शेयर कर रहा हूँ कि जब मैं किसी से बात कर रहा हूँ तो मैं उस वो बोलते हैं कि आकाश तू गलत कर रहा है, तू अपने काम बंद कराएगा, ऐसे आप तेरा काम कोई नहीं होगा, तेरी कोई ग्रोथ नहीं होगी। मतलब कि गवर्नमेंट का पैसा जो हमारा पैसा उसको मैं लूटूं तो मेरी ग्रोथ होगी, अगर मैं उसको नहीं लूटूं, अगर मैं उसको चाहूँ कि अच्छे से यूज़ हो तो वो मेरी जो है उसमें मेरा नुकसान हो। ये लोगों की मेंटलिटी बनी हुई, वो ईमानदारी से कोई पैसा कमाना नहीं चाहता आज की डेट में। आज की डेट में सबको हराम का पैसा चाहिए, सबको चाहिए कि हम अपने घर को बर्बाद कर रहे हैं। और ये लोगों को ये नहीं लग रहा कि ये पैसा हमारा है, भाई साहब ये आपका है, आपके भाई का, आपका बहन का, आपके बेटे का है, आपके सारे जो जितने भी हमारे लोग हैं सबका है, सबका पैसा है। तो इस पैसे का हम ऐसे गलत कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि नहीं जी कुछ ठेकेदार हैं वो बोलते जाएंगे, वो अपने लिए बोल रहे हैं। हम आप अपने लिए नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि यार हम सबको लोगों को चाहिए कि इस पैसे का सही तरीके से यूटिलाइजेशन किया जाए, इस्तेमाल किया जाए। नहीं तो ये जो ठेकेदार हैं, आज दो ठेकेदार बने तो कल दस बनेंगे, ये हमारी सोसाइटी को ख़त्म कर रहे हैं। और हमें लग रहा है कि बहुत अच्छा हो रहा है, हम कभी आवाज़ नहीं उठाएं जी क्यों जी मेरा मुझे काम नहीं मिलेगा, मुझे मुझे चोरी करने का मौका नहीं मिलेगा। ऐसे हमारी लोगों की मेंटलिटी बनी हुई। तो इस मेंटलिटी को ख़त्म करने की ज़रूरत है, अन्यथा जो है हमारी जो है डेवलपमेंट कभी नहीं हो सकती है। अगर आपको लग रहा है कि डेवलपमेंट होती है तो मैं आपको बता दूं कि एक एक चीज़ों का दस दस बार बिल निकल जाता है। मेरे घर के आगे से, मेरे घर के बाहर से, किसी के बरामदे से, किसी से कहीं से। तो इन चीज़ों की हमें जागरूकता लाने की ज़रूरत है।
उन लोगों से भी मैं कहूँगा, जो लोग जो लोग कहते हैं कि ये होगा, वो होगा, उन लोगों को मैं ये कहूँगा, कभी अपने एरिया में जागरूकता फैलाइए, उन सरपंची से मैं आह्वान करता हूँ, जो कहते हैं कि हम अपने लिए जो कहते हैं कि बहुत हम ईमानदार हैं, उनसे मैं कहूँगा कि आप एक बार ईमानदारी का परचम अपने एरिया में लगाइए कि हाँ जी, corruption मुक्त करेंगे हम अपनी पंचायत को, करके दिखाओ आप एक पंचायत, तब मैं मानूँगा, तब मैं मानूँगा कि आपने इस चीज़ के लिए आवाज़ उठाई, लेकिन कभी नहीं उठाने वाले हैं आप, क्योंकि आप लोग भी इस लिप्त में मिल चुके हैं। हम आपको सपोर्ट करेंगे। चलो जी, आप बुलाइए कि हाँ जी आकाश जी आप आए दस लोगों को लेके, हम चाहते हैं कि हम corruption मुक्त करेंगे, हम अपने पंचायत को सही डेवलपमेंट करेंगे। अगर मैं कहता हूँ कि अगर सही डेवलपमेंट, अगर सही लोग, सारे लोग मिल के अपनी पंचायत को सुधारें, अपने वार्ड को सुधारें, हमें कोई देश सुधारने की ज़रूरत नहीं, हमें अपने एरिया को अगर सुधारेंगे, सभी लोग अपने अपने एरिया को सुधारें, तो एक हमारा देश जो है सोने की चिड़िया बन सकता है। हम कहते हैं कि महंगाई एक साइड से हो गई, हमें ये नहीं लग रहा कि हम दो दो लाख रुपए का घसा कर रहे हैं, यहाँ पे दो लाख रुपए का रिश्वती काम कर रहे हैं, दो लाख का फ्रॉड काम निकाल रहे हैं, बिल निकाल रहे हैं, तो हम गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि जो हमारी गवर्नमेंट उसको कह रहे हैं कि नहीं जी यहाँ पे इतना तेल महंगा, वो हमें चोरी, जो हम चोरी कर रहे हैं, हमारी चोरी की महंगाई कुछ नहीं है। वो चीज़ें देखने की ज़रूरत है, वो हमारे युवाओं को देखने की ज़रूरत है। आज बहुत सारा लंबा थोड़ा हो गया, मैं क्षमा चाहता हूँ सभी साथियों से, लेकिन मेरा कोई भाषण करना वो नहीं है, मेरी जो चीज़ें जो जो हैं वो उस चीज़ पे बात करने का प्रयास करता हूँ। और लास्ट में फिर से कहूँगा कि आपका जो भाई जितने हमें सहयोग करते हैं, जो हमें फेसबुक के माध्यम से, बाकी जो प्यार दे रहे हैं आकाश को, जब तक हैं हम तब तक आपका प्यार जो है, आपका आशीर्वाद, आप भाइयों का प्यार बना रहे, तो हम आप सभी के लिए कुछ जो है काम करने के लिए तैयार है। हमारा कोई राजनीतिक या कोई किसी को ठेस पहुंचाना या किसी की किसी की आलोचना करना, वो हमारा कोई मकसद नहीं है। हम ये कहते हैं कि जो हमारा हक है हमें दिया जाए, जो आम व्यक्ति का हक है वो उसको मिला जाए। एक जो विधवा औरत है उसको जो हक है उसको मिलना चाहिए, जो हैंडीकैप भाई, दिव्यांग भाई उसको उसका हक मिलना चाहिए, जो ऐसे बुज़ुर्ग हैं जिनके कोई पुत्र पुत्र नहीं है, कोई बेटा नहीं है, घर में अगर दो व्यक्ति रह रहे हैं, अगर एक व्यक्ति रह रहा है तो उसको उसकी केयर करना हमारी जिम्मेवारी बनती है, हमारा दायित्व बनता है। उनका जो है, उनके लिए हमारा लड़ाई है कि उनकी केयर क्यों नहीं की जा रही। एक एजुकेशन, अगर कोई ऐसी बहन है जिसका कोई हाँ, जिसका कोई परिवार में नहीं और उसके जो जिसके उसके कोई पति जो है वो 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 नहीं है और उसके बच्चे हैं, उनकी एजुकेशन सिस्टम नहीं चल रहा है, तो उसकी केयर करना हमारी जिम्मेवारी, उसके लिए हमारी फाइट है कि क्यों नहीं हो रहा है। जब पैसा आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, तो क्यों नहीं उन उन लोगों की केयर हो रही है। हम मैं तो नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पास कोई पावर नहीं है, मेरे पास कोई पोटेंशियल ऐसा पैसा नहीं है, लेकिन फिर भी हम प्रयास कर रहे हैं कि हम सहयोग करेंगे। लेकिन जिन लोगों के पास पावर है, जिन लोगों के पास पैसा है, वो क्यों नहीं हमारे उन लोगों को हेल्प करेंगे, क्यों नहीं उनकी देख रेख करेंगे।
तो अगर आपको लग रहा है कि हम ये काम सही में, सच्ची में, हमारी जो जो हमारी निष्ठा अगर सही है, सच्ची है तो आप लोगों से भी अपील है कि कृपा करके आप अपने एरिए में तो करें, हमें हमें नहीं बोलें आप, लेकिन कम से कम अपने एरिए में जागरूकता लाएँ। आगे आएँ, जो बुज़ुर्ग लोग हैं, जो बड़े अच्छे लोग हैं, जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, उनको चाहिए कि यार समाज के लिए दो प्रतिशत निकालने की आवश्यकता है। ये ऋण होता है, समाज का ऋण अलग अलग ऋण होते हैं, हमें चुकाना है ये तो इसलिए हमें चाहिए कि हमें काम करने की ज़रूरत है। और आपका सभी जितने भी लोग जो हमारे, जिनको हम पे विश्वास है, जिनको हम पे गर्व है कि सही काम कर रहे हैं तो उनसे भी हम उनका विश्वास को कभी आहित नहीं होने देंगे। और हमारा कोई भी मकसद नहीं है कि हम कोई ना ब्लैकमेलिंग करें, ना किसी को किसी को प्रताड़ित करें, ना किसी की आलोचना करें। हम चाहते हैं कि सही काम हो और अगर सही नहीं हो तो उसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई हो वो हो। अगर वो भी नहीं होती तो फिर ऊपर रब राखा। अगर सारी पावर्स उनके पास है तो फिर रब राखा। हम अपनी तरफ़ से कोशिश कर रहे हैं, बाकी आगे तो ऊपर वाले की मर्ज़ी। बाकी आपका भाई जो है, आपको जो है कभी अहित होने नहीं देगा। अच्छी चीज़ों पे काम करने का प्रयास करें, कभी गलत चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट नहीं करेंगे और कोई भी गलत चीज़ के साथ कभी समझौता नहीं कर सकते। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।